iPhone 13 यूज़र्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। iOS 17.1.1 का नया अपडेट एप्पल की तरफ से देखने को मिला था, लेकिन इस अपडेट में जो बग्स हैं ना वो ऊपर ऊपर शो नहीं हो रहे, लेकिन अंदर ही अंदर आपके आईफोन को खाए जा रहे हैं, जैसे कि सेम मेरे तो मेरे केस में हो रहा है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने कुछ बग्स नोटिस किए हैं जो कि मैं आपको भी दिखाऊंगा। सबसे पहले आप देख सकते हो ये मेरा iPhone 13 है और अब बढ़ते हैं अपने बग्स की तरफ। सबसे पहले जो मेजर बग्स जो मैंने नोटिस किए हैं वो है कॉलिंग स्क्रीन के रिगार्डिंग। यहाँ पर मैंने आपके लिए आपकी रेफरेंस के लिए स्क्रीनशॉट भी ले रखा है। So I will show you, just hold on. So सबसे पहले देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर मैंने फ़ोन कॉल में कभी-कभी हम जो है ऐसे ही फ़ोन कॉल ऊपर ही रिसीव कर लेते हैं, और यहाँ पर मेरे केस में जो फ़ोन कॉल के बैकग्राउंड में ये देखो कैसे ये टेक्स्ट आ रहे हैं, या ये बैकग्राउंड कैसी आ रही है। इसको ब्लरी ब्लैक होना चाहिए या काइंड ऑफ लाइटिश ग्रीन होना चाहिए, लेकिन ये जैसे स्क्रीन ख़राब हो रही होती है कुछ इस तरीके से ये आता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं किसी कॉल में ये कॉल रिसीव करूं तो ये ब्लैक रहेगा, ब्लरी बैकग्राउंड ब्लैक रहेगी, या फिर ये जो वॉलपेपर है इसका ब्लैक रहेगा। लेकिन ये जो है ना, ये जैसे पुराने टीवी में केबल चली जाती थी तो ऐसा हमें फ्लक्चुएशन देखने को मिलता था, सेम वैसी जो है ये फील दे रहा है। सो ये जो चीज़ है मेरे को बिल्कुल सही नहीं लगती, जब भी आती है मुझे ऐसा लगता है कि डिस्प्ले ख़राब हो गई है। सो ये बहुत ही एक झटका देती है। क्या आपके केस में भी ऐसा होता है? Do let me know in the comment section. उसी के साथ साथ दोस्तों कॉलिंग स्क्रीन के रिगार्डिंग, जैसे मैं कॉलिंग स्क्रीन को इसको मैक्सिमाइज़ करता हूँ तो इसके बैकग्राउंड में फ़ोटो रहेगी या फिर बैकग्राउंड ब्लर रहेगा, राइट। लेकिन बैकग्राउंड जो है ब्लैक हो रहा है, काफ़ी बार मैंने नोटिस किया है। और फ़ोन बहुत क्लीन कंडीशन में है, बहुत सारी स्टोरेज फ्री है, रीस्टार्ट मैं रोज़ करता हूँ, ऐसा नहीं है कि फ़ोन की स्टोरेज भरी हुई है जिसके कारण फ़ोन जो है स्पेस उसको मिल नहीं रही। बहुत क्लीन फ़ोन चल रहा है। अगर मैं अब कॉल लगाऊँ ना तो इसका बैकग्राउंड में फ़ोटो रहेगी तो बैकग्राउंड ब्लरी रहेगी, लेकिन यहाँ पर बैकग्राउंड ब्लैक हो रही है। और लिटरली कभी-कभी नेटवर्क्स एकदम फुल हो जाते हैं, जंप कर लेता है। और एक और बड़ी चीज़ जो प्रॉब्लम जो देखने को मिल रही है वो है बैटरी की। दोस्तों बैटरी तो कमाल की निकल रही है iOS 17.1.1 में, लेकिन जो हेल्थ है ना वो तेज़ी से ड्रॉप कर रही है। मेरी बैटरी हेल्थ 83 थी जो 80 हो गई है। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँ, so it's just a serious problem जो कुछ करना पड़ेगा इसका। iPhone 13 की जैसे एप्पल ने ना iOS 17 के बाद में कमर ही तोड़ दिया है। सो iPhone 13 सीरीज़ बिल्कुल भी सही नहीं चल रही। iOS 17 के बाद कोई ना कोई प्रॉब्लम्स तो आई ही जा रही हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी बैटरी हेल्थ 83 से डायरेक्टली 80 जंप कर गई है, धीरे धीरे करके 81, 82, 83 से नीचे आ गई, 80 आ गई है। सो अब 1% भी ड्रॉप हुई बैटरी तो मेरा फ़ोन जो है सर्विस पर आ जाएगा। सो मुझे वो एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। So as a brand new phone 1.5 साल चला हुआ, सर्विस पर आ गया है। सो आप देख सकते हो किस तरीके से एप्पल अपने फ़ोन्स को नए अपडेट से ख़राब कर रहा है। सो इट ये बहुत बुरी चीज़ है। लिटरली मैं एक्सेप्ट नहीं कर सकता कि मेरा फ़ोन 79% हेल्थ के ऊपर सर्विस पर है। सो, मैं तो इस सेक्शन को ही रिमूव करने वाला हूँ किसी ना किसी तरीके से, जो कि मैं बैटरी हेल्थ ओपन ही ना करूँ। ओके, एनीवे स्क्रीन टाइम मेरा चेकआउट कर सकते हो। By the way screen time जो है एवरेज डेली यूजेज कुछ ज़्यादा नहीं है, दो से ढाई घंटे बहुत इनफ होते हैं, मतलब बहुत सही यूजेज होती है। अगर मैं बैटरी की यूजेज बताऊं तो ये दस घंटे बताएगी। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो दस घंटे स्क्रीन ऑन टाइम, लेकिन ये स्टैट्स कुछ अलग बोल रहे हैं और फ़ोन की बैटरी स्टैट्स कुछ अलग बोल रहे हैं। So literally I don't think so iOS 17.1.1 iPhone 13 series में बिल्कुल भी सही चल रहा है। सो, मैं वेट करने वाला हूँ iOS 17.2 की, जैसे ही ये अपडेट आएगा मैं तो इंस्टॉल करने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों आप इंस्टॉल ना करना, आपको मेरी वीडियोस का वेट करना है, क्योंकि मैं सबसे पहले अपने फ़ोन के ऊपर इंस्टॉल करता हूँ और इंस्टॉल करने के बाद मैं ऑलमोस्ट तीन से चार दिन रिव्यू करता हूँ कि कैसा बग्स क्या है, ख़राब क्या हुआ है, चीज़ें क्या सही हुई हैं, क्या चीज़ें नहीं हैं। फिर आपके लिए एक वीडियो लॉन्च करता हूँ जिसमें आपको तसल्ली से अपडेट करो या ना करो वो कंक्लूजन देता हूँ। सो आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मैंने आपको बग शेयर किया आपके साथ और बैटरी हेल्थ के स्टैट्स शेयर किए। आई होप गाइज आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching guys, thank you so much.